OMSHANTI. आज की साकार मुरली 26 सितंबर 2020, मीठे मीठे बाबा के महावाक्य। मीठे बच्चे, बाप जो तुम्हें हीरे जैसा बनाते हैं उनमें कभी भी संशय नहीं आना चाहिए। उनमें बाबा में कभी संशय नहीं आना चाहिए। संशय बुद्धि बनना माना अपना नुकसान करना। प्रश्न, मनुष्यों से, मनुष्य से देवता बनने की पढ़ाई में पास होने का मुख्य आधार क्या है? उत्तर, निश्चय है। निश्चय, निश्चय बुद्धि बनने का साहस चाहिए। माया इस साहस को तोड़ती है। माया इस साहस को तोड़ती है। संशय बुद्धि बना देती है। चलते चलते अगर पढ़ाई छोड़ी या पढ़ाने वाले सुप्रीम टीचर में संशय आया, चाहे पढ़ाई में संशय आ जाए, चाहे पढ़ाने वाले में संशय आ जाए, सुप्रीम टीचर में संशय आया तो अपना और दूसरों का बहुत नुकसान करते। गीत चला, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। ओम शांति। रूहानी बच्चों प्रति शिव बाबा समझा रहे हैं, तुम बच्चे बाप की महिमा करते हो, तू प्यार का सागर है। उन्हें ज्ञान का सागर भी कहा जाता है। जबकि ज्ञान का सागर एक है तो बाकी को कहेंगे अज्ञान का सागर, क्योंकि ज्ञान और अज्ञान का ही तो सारा खेल है। ज्ञान है ही परम पिता परम आत्मा के पास। सत्य ज्ञान सिवाय परम पिता परमात्मा के और किसी के पास नहीं। इस ज्ञान से ही दुनिया स्थापन होती है। ऐसे नहीं कि कोई नई दुनिया बनाते हैं। दुनिया तो अविनाशी है ही, दुनिया कभी विनाश को प्राप्त नहीं होती, केवल परिवर्तन होता है। सिर्फ पुरानी दुनिया को बदल नया बनाते हैं।
अब पुराने मकान को गिरा के नया बनाना, इसी को विनाश कह देते हैं। ऐसे नहीं कि परले हो जाती है, सारी दुनिया कभी विनाश नहीं होती। पुरानी है वे बदल कर नई बन रही है। बाप ने समझाया है, ये पुराना घर है जिसमें तुम बैठे हो, जानते हो हम नए घर में जाएंगे। जैसे पुरानी दिल्ली है, अब पुरानी दिल्ली मिटानी है, उसके बदले अब नई बनानी है, नई बनेगी। अब नई कैसे बनती है? पहले तो उसमें रहने वाले लायक चाहिए, जो उसके रहने लायक हों। नई दुनिया में तो होते हैं सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, डबल अहिंसक। तुम बच्चों को ये एम ऑब्जेक्ट भी है, हमारा ये एम ऑब्जेक्ट है कि हमें सोलह कला संपूर्ण बनना है, संपूर्ण निर्विकारी बनना है, सर्वगुण संपन्न बनना है, मर्यादा पुरुषोत्तम बनना है, डबल अहिंसक बनना। जो देवताओं वाले गुण थे वो गुण अब भी हमको अपने अंदर धारण करने हैं। पाठशाला में एम ऑब्जेक्ट तो होता है, पढ़ने वाले जानते हैं कि हम सर्जन बनूंगा, बैरिस्टर बनूंगा, इंजीनियर बनूंगा, टीचर बनूंगा, भाई जो कोर्स मैं कर रहा हूं वो बनूंगा, उसे पता होता है। तो यहाँ भी हम जो बनेंगे वो कोर्स के बारे में हमको भी बाबा कहते पता है कि तुम आए हो यहाँ नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनने के लिए। यहाँ तुम जानते हो हम आए हैं मनुष्य से देवता बनने। पाठशाला में एम ऑब्जेक्ट बिगर तो कोई बैठ ना सके, परंतु ये ऐसी वंडरफुल पाठशाला है जो एम ऑब्जेक्ट समझते हुए, पढ़ते हुए फिर भी पढ़ाई को छोड़ देते, फिर भी पढ़ाई को छोड़ देते। समझते हैं ये रॉन्ग पढ़ाई है, ये एम ऑब्जेक्ट है ही नहीं। उनको ये एम ऑब्जेक्ट लगता ही नहीं कि नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनाने के लिए स्वयं परमात्मा है। यहीं पर ही डाउट आ जाता है, आगे वो कोर्स करेंगे नहीं, आगे पढ़ाई पढ़ेंगे नहीं, आगे वो देवता बनेंगे ही नहीं। ऐसे कभी हो नहीं सकता। पढ़ाने वाले में भी संशय आ जाता है, उस पढ़ाई में तो पढ़ नहीं सकते, अथवा पैसा नहीं है, हिम्मत नहीं है तो पढ़ना छोड़ देते हैं। ऐसे तो नहीं कहेंगे कि बैरिस्ट्री की नॉलेज ही रॉन्ग है, ऐसे तो नहीं कहेंगे कि बैरिस्ट्री की नॉलेज ही रॉन्ग है, पढ़ाने वाला रॉन्ग है। यहाँ तो मनुष्य की वंडरफुल बुद्धि है, मनुष्य की वंडरफुल बुद्धि है। पढ़ाई में संशय पड़ जाता है तो कह देते हैं ये पढ़ाई रॉन्ग है, भगवान पढ़ाते ही नहीं, बादशाही आदि कुछ नहीं मिलती, ये सब गपोड़े हैं। ऐसे भी बहुत बच्चे पढ़ते पढ़ते फिर छोड़ देते हैं। सब पूछेंगे, तुम तो कहते थे हमको भगवान पढ़ाते हैं। अब जो छोड़ के जाएगा उनको सारे पूछेंगे, तुम तो कहते थे हमें भगवान पढ़ाते हैं, जिससे मनुष्य से देवता बनते हैं, फिर ये क्या हुआ? नहीं नहीं नहीं, वो सब गपोड़े थे। कितनी आत्माओं के भाग्य को लकीर लगाने के निमित्त बन जाते हैं। कहते ये एम ऑब्जेक्ट हमको समझ में नहीं आती, संशय आने से पढ़ाई छोड़ देते हैं। निश्चय कैसे हुआ, फिर संशय बुद्धि किसने बनाया? तुम कहेंगे ये अगर पढ़ते तो बहुत ऊंच पद पा सकते थे, बहुत पढ़ते रहते हैं, बैरिस्ट्री पढ़ते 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 आधा पर छोड़ देते हैं। दूसरे तो पढ़कर बैरिस्टर बन जाते हैं, कोई पढ़कर पास होते हैं, कोई नापास हो जाते हैं, फिर कुछ ना कुछ कम पद पा लेते हैं। ये तो बड़ा इम्तिहान है, इसमें बहुत साहस चाहिए। एक तो निश्चय बुद्धि का साहस चाहिए। माया ऐसी है, अभी अभी निश्चय अभी अभी संशय बुद्धि बना देती है। आते बहुत हैं पढ़ने के लिए, परंतु कोई डल बुद्धि होते हैं, नंबरवार पास होते हैं ना। अखबार में भी लिस्ट निकलती है, ये भी ऐसे है, आते बहुत हैं पढ़ने के लिए, कोर्स बहुत करने के लिए आते हैं, परंतु फिर छोड़कर चले जाते हैं। कोई अच्छी बुद्धि वाले हैं, कोई डल बुद्धि वाले हैं। डल बुद्धि होते होते फिर कोई ना कोई संशय में आकर छोड़ जाते हैं, फिर औरों का भी नुकसान करा देते हैं। संशय बुद्धि विनश्यंती, जिनको संशय हो जाता है वो फिर विनश्यंती कहा जाता है। वे ऊंच पद पा ना सके, निश्चय भी है परंतु पूरा पढ़ते नहीं, थोड़े ही पास होंगे। फिर फिर पास भी कैसे होंगे? थोड़े ही पास होंगे, क्योंकि बुद्धि कोई काम की नहीं है। बुद्धि क्या है? कोई काम की नहीं होती। हम आत्मा हैं ये भूल जाते हैं, हम आत्मा हैं ये भूल जाते हैं। बाप कहते हैं मैं तुम आत्माओं का परम पिता हूं, तुम बच्चे जानते हो बाप आए हैं।
कोई को बहुत विघ्न पड़ते हैं तो उनको संशय आ जाता है, कह देते हैं हमको फलानी ब्राह्मणी से निश्चय नहीं बैठता। अरे ब्राह्मणी कैसी भी हो, बाबा कैसे कहते हैं, अरे ब्राह्मणी कैसी भी हो, पढ़ना तो चाहिए ना। टीचर अच्छा नहीं पढ़ाते तो सोचते हैं इनको पढ़ाने से छुड़ा देवें, लेकिन तुमको तो पढ़ना है ना। ये पढ़ाई है बाप की, पढ़ाने वाला है सुप्रीम टीचर। ब्राह्मणी भी उनकी नॉलेज सुनाती है तो अटेंशन पढ़ाई पर होना चाहिए ना। पढ़ाई बिना इम्तिहान पास नहीं कर सकेंगे, लेकिन बाप से निश्चय ही टूट पड़ता है तो फिर पढ़ाई छोड़ देते हैं। पढ़ते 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 टीचर में संशय आ जाता है कि इनसे ये पद मिलेगा या नहीं, बस फिर छोड़कर चले जाते, दूसरों को भी खराब कर देते, ग्लानि करने से और भी और ही नुकसान कर देते हैं, बहुत घाटा पड़ जाता है। बाप कहते हैं यहाँ अगर कोई पाप करते हैं तो उनको सौ गुना दंड हो जाता है। एक निमित्त बनता है भूतों को खराब करने, तो जो कुछ पुण्य आत्मा बना फिर पाप आत्मा बन जाते हैं। पुण्य आत्मा बनते ही हैं इस पढ़ाई से, और पुण्य आत्मा बनाने वाला एक ही बाप है। अगर कोई नहीं पढ़ सकते हैं तो जरूर कोई खराबी है। बस कह देते जो नसीब, हम क्या करें। जैसे कि हार्ट फेल हो जाते हैं तो जो यहाँ आकर मर जीवा बनते हैं वे फिर रावण राज्य में, रावण राज्य में जाकर मर जीवा बनते हैं। हीरे जैसी जीवन बना नहीं सकते। मनुष्य हार्ट फेल होते हैं तो जाकर दूसरा जन्म लेंगे। यहाँ हार्ट फेल होते तो आसुरी संप्रदाय में चले जाते। भाई दूसरा जगह जाके जन्म ले लेंगे, पर कोई किसी का हार्ट फेल हो गया मान लो, तो यहाँ से शरीर छोड़ा दूसरा शरीर जाकर ले लेंगे। परंतु बाबा के घर से जीते जी आकर फिर मरा तो फिर तो असुर के घर जा आसुरी संप्रदाय में चले जाए, राक्षस बन जाए। क्योंकि देवता नहीं बनेंगे तो राक्षस तो फिर बनेंगे।
ये मर जीवा जन्म नई दुनिया में चलने के लिए बाप का बनते हैं, आत्माएं जाएंगी, आत्माएं जाएंगी ना। हम आत्मा ये शरीर का भान छोड़ देंगे तो समझेंगे ये देही अभिमानी है, ये देही अभिमानी है। हम और चीज हैं, शरीर और चीज है। हम आत्मा हैं, शरीर इन पांच तत्वों का बना हुआ पुतला है। तो जरूर अलग चीज हुआ ना, एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं तो जरूर अलग चीज हुई ना। हम ये शरीर तो नहीं है, तुम समझते हो हम आत्माएं हैं। श्रीमत पर इस भारत में स्वर्ग की स्थापना कर रही है। ये मनुष्य को देवता बनाने का हुनर सीखना होता है। ये भी बच्चों को समझाया है। सत्संग कोई भी नहीं, दुनिया में कोई सत्संग नहीं, सब झूठी काया, झूठी माया, झूठे संसार के मनुष्य भोक्ता और भोगी देवताओं को ही याद कर रहे। कितनी वंडरफुल बात। और यहां अजन्मा अशरीरी सर्वज्ञ सर्वोच्च परमात्मा को सब याद करते, सब याद करते। याद करने वाले भी आत्मा। सत्य तो एक ही परमात्मा को कहा जाता है, और तो कोई सत्य है ही नहीं। जब वो सत्य नहीं है और उनका संग कर रहे हैं तो वो सत्संग कैसे होगा? उनका नाम है शिव। वही सतयुग की स्थापना करते हैं। कलयुग की आयु जरूर पूरी होनी है। सारी दुनिया का चक्र कैसे फिरता है ये गोले के चित्र में क्लियर है। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। फिर क्या आता है? सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। सतयुग, त्रेता। देवता बनने के लिए संगम युग पर बाप के बनते हैं। बाप को छोड़ा तो फिर कलयुग में चले जाएंगे। ब्राह्मणपन में संशय आ गया तो जाकर शूद्र घराने में पड़ेंगे, फिर देवता बन ना सके, फिर देवता बन ना सके।
बाप ये भी समझाते हैं कैसे अभी स्वर्ग की स्थापना का फाउंडेशन पड़ रहा है। फाउंडेशन की सेरेमनी, फिर ओपनिंग की भी सेरेमनी होती है। यहाँ तो है गुप्त, यहाँ तो है गुप्त, ये तो तुम जानते हो। हम स्वर्ग के लिए तैयार हो रहे हैं, फिर नरक का नाम नहीं रहेगा। अंत तक जहां जीना है पढ़ना है जरूर। पतित पावन एक ही है, बाप है जो पावन बनाते हैं। अभी तुम बच्चे समझते हो ये है संगम युग, जब बाप पावन बनाने आते हैं, जब पाप पावन बनाने आते हैं। लिखना भी है, पुरुषोत्तम संगम युग में मनुष्य नर से नारायण बनते। पुरुषोत्तम संगम युग में मनुष्य नर से नारायण बनते हैं, एक नहीं अनेक बनते हैं। सभी नर नारायण नारी लक्ष्मी कहलाती हैं जो सतयुग के आदि में आते हैं। ये भी लिखा हुआ है, ये तुम्हारा ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। ईश्वर के बच्चे बने हो तो ये तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है। बाप अभी तुमको दिव्य दृष्टि देते हैं, आत्मा जानती है हमारे चौरासी का चक्र अब पूरा हुआ है। आत्माओं को बाप बैठ समझाते हैं, आत्मा पढ़ती है, बल देह अभिमान घड़ी घड़ी आ जाएगा, क्योंकि आधा कल्प का देह अभिमान है ना, तो देही अभिमान अभिमानी बनने में टाइम लगता है। बाप बैठा है, टाइम मिला हुआ है। भल ब्रह्मा की आयु सौ वर्ष कहते हैं या कम भी हो, समझो ब्रह्मा चला जाए, ऐसा तो नहीं स्थापना नहीं होगी। समझो, बाबा कितनी बड़ी लाइन बता रहे हैं, समझो ब्रह्मा चला जाए, ऐसे तो नहीं स्थापना नहीं होगी। तुम सेना तो बैठी हो ना। बाप ने मंत्र दे दिया, मंत्र माना, मंत्र माना सलाह। बाबा ने सलाह दे दी, पढ़ना है, सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है ये भी बुद्धि में है, याद की यात्रा पर रहना है, याद से ही विकर्म विनाश होंगे। भक्ति मार्ग में सबसे विकर्म हुए हैं। पुरानी दुनिया और नई दुनिया दोनों के गोले तुम्हारे सामने हैं, तो तुम लिख सकते हो, पुरानी दुनिया रावण राज्य मुर्दाबाद, नई दुनिया ज्ञान मार्ग राम राज्य जिंदाबाद। जो पूज्य थे वही पुजारी बने। कृष्ण भी पूज्य गोरा था, फिर रावण राज्य में पुजारी सांवरा बन जाता है। ये समझाना तो सहज है, पहले पहले जब पूजा शुरू होती है तो बड़े बड़े हीरे का लिंग बनाते हैं, मोस्ट वैल्यूएबल होता है, क्योंकि बाप ने इतना साहूकार बनाया है ना। वे खुद ही हीरा है तो आत्माओं को भी हीरे जैसा बनाते हैं, तो उनको हीरा बनाकर रखना चाहिए ना। हीरा हमेशा बीच में रखते हैं। कैसे पुखराज आदि के साथ तो उनकी वैल्यू नहीं रहेगी, पुखराज आदि के साथ उनकी वैल्यू नहीं रहेगी, इसलिए हीरे को बीच में रखा जाता है। इन द्वारा आठ रतन विजय माला के दानी बनते हैं। सबसे जास्ती वैल्यू है हीरे की, बाकी तो नंबरवार बनते हैं। बनाते शिव बाबा हैं, हाथ लगाते नहीं। बनाते शिव बाबा हैं, हाथ लगाते नहीं, तरीका बता देते हैं, करते कुछ, यही काम करते हैं। बाबा का सबसे बड़ा काम यही है कि वो हमें तरीका बताते हैं, हमें निश्चय है कि हम उस तरीके पर चलकर अपने आप को डायमंड बना लेते हैं, नहीं तो दाग लगे रह जाते, बेदाग हीरा बनाते हैं। ये सब बातें बाप बिगर तो कोई समझा ना सके। पढ़ते पढ़ते आश्चर्यवत बाबा बाबा कहंती फिर चले जाते हैं। शिव बाबा को बाबा कहते हैं तो उनमें उनको कभी नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसे बाप को तो कभी नहीं छोड़ना चाहिए। फिर कहा जाता है तकदीर, किसकी तकदीर में जास्ती नहीं है तो फिर कर्म ही ऐसे करते हैं, तो सौ गुना दंड चढ़ जाता है। पुण्य आत्मा बनने के लिए पुरुषार्थ कर फिर और पाप करने लग पड़ते हैं। पाप से सौ गुना पुरुषार्थ कर फिर पाप करने से सौ गुना पाप हो जाता है, फिर जामड़े रह जाते बोने जैसे आए थे वैसे के वैसे रह जाते हैं, उनमें फिर सुधार नहीं होता, वृद्धि को पा नहीं सकते। सौ गुना दंड ऐड होने से अवस्था जोर नहीं भरती। बाप जिससे तुम हीरे जैसा बनते हो उनमें संशय क्यों आना चाहिए? कोई भी कारण से बाप को छोड़ा तो कमबख्त कहेंगे, जिसकी किस्मत कम है, कम बखत, बखत बखत माना किस्मत, जिसकी किस्मत कम है। कहां भी रहकर बाप को याद करना है तो सजाओं से छूट जाएं। यहां तुम आते ही हो, क्या करने के लिए? पतित से पावन बनने। पास्ट भी कोई ऐसे कर्म किए हुए हैं, पास्ट में, पास्ट के भी कोई, कोई ऐसे कर्म किए हुए हैं तो शरीर को भी कर्म भोगना कितनी चलती है। अभी तुम तो आधा कल्प के लिए इनसे छूटते हो, अपने को देखना है कि हम कहाँ तक अपनी उन्नति करते हैं, औरों की सर्विस करते हैं। लक्ष्मी नारायण के चित्र पर भी ऊपर में लिख सकते हैं कि ये है विश्व में शांति की राजाई जो अब स्थापन हो रही है। ये है एम ऑब्जेक्ट। वहाँ सौ परसेंट पवित्रता, सुख शांति है। इनके राज्य में दूसरा कोई धर्म होता नहीं। तो अभी जो इतने धर्म हैं उनका जरूर विनाश होगा ना। समझाने में बड़ी बुद्धि चाहिए, नहीं तो अपनी अवस्था अनुसार ही समझाते हैं। चित्रों के आगे बैठ ख्यालात चलाने चाहिए, समझानी तो मिली हुई है, समझते हैं, समझते हैं तो समझाना है। इसलिए बाबा म्यूजियम खुलवाते रहते हैं, गेट वे टू हेवन। ये नाम भी अच्छा है, वे है दिल्ली गेट, वो है इंडिया गेट, और बॉम्बे में है गेट वे टू इंडिया, और बाबा कहते गेट वे टू हेवन। फिर ये फिर है स्वर्ग का गेट। तुम अभी स्वर्ग का गेट खोल रहे हो। भक्ति मार्ग में ऐसा मूंझ जाते हैं जैसे भूल भुलैया में मूंझ जाते हैं, सा सस रास्ता किसी को भी मिलता नहीं। किधर से जाएं, इधर से जाए तो फंसते हैं, उधर से जाए तो उधर, कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। दुनिया भक्ति मार्ग एकदम एक भूल भुलैया बना हुआ है। सब अंदर फंस जाते हैं माया के राज्य में। कहाँ फंसे हुए हैं? माया के राज्य में फंसे हुए हैं। फिर बाप आकर निकालते हैं, कोई को निकालने दिल नहीं होती तो बाप भी क्या करे। किसी को निकलने की दिल ही नहीं है तो बाप कहते क्या करूं। इसलिए बाप कहते हैं महान कमबख्त भी देखना हो तो यहां आकर देखो, जो पढ़ाई को छोड़ देते हैं, भगवान से पढ़ने का छोड़ देते हैं।
सारी दुनिया जिस भगवान की झलक देखने को तरस रही है, ऐसे भगवान से पढ़ाई छोड़ देते हैं। संशय बुद्धि बन जन्म जन्मांतर के लिए अपना खून कर देते हैं, तकदीर बिगड़ती है तो फिर ऐसा होता है। ग्रहचारी बैठने से गोरा बनने बदले काले बन जाते हैं। गुप्त आत्मा पड़ती है, आत्मा ही शरीर से सब कुछ करती है। आत्मा शरीर बिगर तो कुछ कर नहीं सकती, शरीर बिगर कुछ कर नहीं सकती। आत्मा समझने की ही मेहनत है, आत्मा निश्चय नहीं कर सकते तो फिर देह अभिमान में आ जाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, सुप्रीम टीचर की पढ़ाई हमें नर से नारायण बनाने वाली है। इसी निश्चय से अटेंशन देकर पढ़ाई पढ़नी है। पढ़ाने वाली टीचर को नहीं देखना, पढ़ाने वाला तो बाप है ना, वो तो पढ़ को पढ़ कर सुनाने के निमित्त है। देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करना है। मर जीवा बने हैं तो इस शरीर के भान को छोड़ देना है। पुण्य आत्मा बनना है, कोई भी पाप कर्म नहीं करना है। आज का वरदान है स्वस्थिति की सीट पर स्थित रहे, परिस्थितियों को पर विजय प्राप्त करने वाले मास्टर रचयिता भव। स्वस्थिति की सीट, आत्मिक स्थिति में स्थित हो जाओ, फिर ये परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने वाले मास्टर रचता भव। कोई भी परिस्थिति प्रकृति द्वारा आती है, इसलिए परिस्थिति रचना है और स्वस्थिति वाला रचयिता है। मास्टर रचता व मास्टर सर्वशक्तिवान कभी हार खा नहीं सकते, असंभव है। अगर कोई अपनी सीट छोड़ते हैं तो हार होती है। सीट छोड़ना अर्थात शक्तिहीन बनना। सीट छोड़ दी तो क्या बन जाएंगे? शक्तिहीन।
आत्मिक स्थिति में बैठेंगे तो विजयी, आत्मिक स्थिति से छोड़ दिया, देह स्मृति में आ गए तो शक्तिहीन बनना है। सीट के आधार पर शक्तियां स्वतः आती हैं। जो सीट से नीचे आ जाते हैं उन्हें माया की धूल लग जाती है। बाप दादा के लाडले मर जीवा जन्मधारी ब्राह्मण कभी देह अभिमान की मिट्टी में खेल नहीं सकते। जो ब्राह्मण बच्चे हैं वो कभी लाडले मर जीवा जन्मधारी ब्राह्मण बच्चे कभी देह अभिमान की मिट्टी में खेल नहीं सकते। आज का स्लोगन है, दृढ़ता कड़े संस्कारों को भी मोम की तरह पिघला खत्म कर देती है। ओम शांति।